किसी मूर्ती के अंदर क्या कंकाल हो सकता है आप सोच रहे होंगे कि ये कैसा सवाल है भला कंकाल किसी मूर्ती में कैसे हो सकता है लेकिन आपको अगर कहा जाए कि मूर्ती के अंदर असल में कंकाल पाया गया है तो क्यों यकी नहीं हुआ ना लेकिन वीडियो को पूरा देखे उसके बाद आपको भी यकीन हो जाएगा और आप कहोगे what the fact और हाँ आप लोग अभी चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक चेर कर दो नहीं तो बाद मैं भूल जाओगे वैल बता थे कि 2015 में चीन में वैज्यानिकों को 1000 साल पुरानी बौध मुर्ती मिली है जो कि दिखने में तो एक साधारन मुर्ती ही लगती है लेकिन जब वैज्यानिकों ने इस मुर्ती का CT scan किया तो उसमें पता चला कि इस मुर्ती के अंदर गंकाल है ये कैसे हुआ आपको इससा जवाब इस वीडियो में मिल जाएगा उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक के जरूर करो जिससे कि हमें सपोर्ट मिलता है आप लोगों का और हम नए नए वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट होते हैं दरसल ये जो मुर्ती थी उसके अंदर कंकाल होने के पीछे खास वजह है दरसल इस मुर्ती को एक बहुत सन्यासी के सब के उपर बनाया गया है और इस कारण से बनाया गया है ताकि उस बहुत सन्यासी का जो अस्ति है वो सालों साल तक सुरक्षित रहे